मुझे आज एक प्रिंटर मिला था देखे इस एक प्रॉब्लम है सबकता है डबली में जाया है यह विंडोस का टेस्ट पेज है जो हम लोग PC से देते हैं दोनों साइड में किया है मैंने तो एक्टुलिए इसका सॉलेशन तो मुझे भी पता नहीं था तो मैं जो जो किया हम आपको सब बता देता हूं सबसे पहले मैंने इसका इंकोडर चेंज किया मुझे लगा सकता है हो सकता है टाइमिंग की वह से हो रहा है लेकिन इससे भी नहीं हुआ फिर मैंने यह क्लें किया डिकोडर और यह सेंसर इससे भी नहीं हुआ उसके बाद मुझे लगा साइज इंक की प्रॉब्लम होगी लेकिन इंक सारे ओरिजनल थे तो इंक चेंज करने का कुछ नहीं था इसमें से मैंने एयर निकाल लिए सब इंजेक्षן की हेल्प से पता ना यहां से हम लोग निकाल के यह एयर निकालते देखें 有 पुरा पायक है रुका सब भी और यहओ है इसके बाद मूझ भी नहीं हुआ था तो आसे पहले मैंने यूटूब पर दीखा मैंने जो फेस किया मैं आपको क्लिरली बता रहा हूं उसमें क्या मुझे दो वीडियो में मिला कि आप इसको क्लीन कर लीजिए जो ट्रैक है पूरा इस पर ग्रीस वगरा लग जाता ना उसकी डस्ट की वैसे प्राब्लम आता है यह वाला लेकिन कुछ हुआ नहीं तब भी सेमी प्राब्लम था फिर मैंने कैरेज चेंज गया यह पूरा यह वाला यूनिट यह देखे यह ओल्ड वाला है अलाग इसमें कुछ है नहीं सिफेक सेंसर है जो कि यह वाली पट्टी रीड करती है यह सेंसर मैंने बदल दिया उसके बाद सही हुज़ा मुझे लग रहा है सेंसर का ही प्राब्लम है क्योंकि बंदे ने इसमें वैसलिन लगाया हुआ है तो यह सेंसर की दिक्कत थी चिसकी वैसे प्राब्लम हा रहा है मैंने पूरा यूनिटी बदल दिया फिलाल अप प्रिंट ओके है तो मैं आपको एक प्रिंट दिखाना चाहता हूं कि प्रिंटर आउन किया है मैंने आपका भी हाद ऐसे गंदा हो जाएगा प्रिंटर रेडियो हो रहा है कि मैंने यह लिखा है कुमार प्रिंटर चारो कलर में इससे कलर को अभी पता चलि जाएगा और प्रिंट कैसा रहा हो भी मालूम पड़ जाएगा यह मैंने प्रिंट पर क्लिक किया अब अब लगता है दूसरा प्रिंटर से लेकर दिया माने अब यह है एपसन कॉंपी 3 एपसन कॉंपी 3 ओके देखें प्रिंट आउट आपके सामने है क्लेन है एकदम सो डबल इमेज की प्राव्लम ऐसे सॉल्व होती है और यह देखें मैंने विंडोस टेस्ट पर निकाल ला था यह भी फर्स क्लास है वीडियो बनाने के पहले तो डबल इमेज की प्राव्लम जो है आपके केरे सेंसर से है या फिर केरे यूनिट पूरा ही बदल दीजिए थैंक यू जल्दी वीडियो बनाऊंगा दोस्तों